हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बच्चे आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट है शिक्षा निदेशालय राष्ट्र राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर आपकी फोर्टीन। ये बेटा सिक्स क्लास की सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट आपकी विद्यार्थी को अपना नाम, अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। वर्कशीट रहेगी हमारी ये पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस की। तो विषय है हमारा विविधता को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारक। तो आज की वर्कशीट में बेटा हम जो है विविधता को प्रभावित करने वाले भौगोलिक कारकों के बारे में पढ़ेंगे। वर्कशीट शुरू करने से पहले बेटा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। तो वर्कशीट नंबर वन में हमने पढ़ा था कि विभिन्नताएँ जो होती हैं हर जगह पाई जाती हैं, ये विभिन्नताएँ ही विविधता कहलाती हैं जो प्रत्येक जीव, वस्तु, समाज और की विशेषताओं को दर्शाती हैं। इस वर्कशीट में पता करते हैं कि क्या भूगोल विविधता को प्रभावित करती है। आओ हम भारत को दो भिन्न भागों के भौगोलिक तथ्यों के बारे में पढ़ें। तो देखिए बेटा आज हम जो है दो भौगोलिक अलग अलग तरह के जो है भारत के भौगोलिक तथ्यों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारा लद्दाख। लद्दाख जो है वो क्या है? लद्दाख जो है हमारा, लद्दाख जो है जम्मू और कश्मीर के पूर्वी हिस्सों में पहाड़ियों में बसा एक रेगिस्तानी जो है इलाका है। और आगे है बेटा कि जो है इलाका है, यहाँ पर बहुत ही कम काम खेती संभव है। काम नहीं बेटा, कम आएगा, आ का डंडा नहीं आएगा, क्योंकि इस क्षेत्र में बारिश बिल्कुल नहीं होती। यह इलाका वर्ष के काफ़ी लंबे समय तक बर्फ़ से ढका रहता है। पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महीने में पिघलने वाली बर्फ़ पर निर्भर रहते हैं। लोग यहाँ अपने पास भेड़, बकरी और याक रखते हैं। इस क्षेत्र में विशेष प्रकार की बकरी पाई जाती है। देखिए बेटा चित्र में दिखाया गया है, अलग ही तरह की बकरी है यहाँ पर जो पश्मीना ऊन पैदा करती हैं। भेड़ों के बालों का प्रयोग भी ऊन बनाने के लिए किया जाता है। यहाँ के लोग दूध से बने पदार्थ जैसे मक्खन हो गया, चीज़, मांस खाते हैं। लद्दाख के लोग बड़ी सावधानी से इस ऊन को इकट्ठा करके कश्मीर के व्यापारियों को बेच देते हैं। लोग ऊनी कपड़े पहनते हैं। कारणों का पता लगाइए कि लद्दाख के लोग ऊनी कपड़े क्यों पहनते हैं। तो देखिए बेटा ये ठंडा इलाका है, यहाँ के लोगों को पानी मिलना ही मुश्किल हो जाता है और इस कड़ाके की ठंड के कारण बचने के लिए ये लोग ऊनी वस्त्र पहनते हैं। दूसरा प्रश्न दिया गया है कि लद्दाख के लोगों का मुख्य भोजन जो है वो दूध और मांस क्यों है। तो लद्दाख में खेती ना होने के कारण वहाँ के लोग पशुओं से मिले दूध और मांस पर ही निर्भर रहते हैं। ठीक है, देखिए यहाँ के लोग, ये तो इनकी बकरी हो गई और ये यहाँ से ये इस ऊन से ही पश्मीना के ये जो है यहाँ पर पश्मीना के शॉल बना रहे हैं। आगे देखिए क्या दिया गया है? केरल। केरल भारत के दक्षिण पश्चिमी कोने में बसा हुआ राज्य है। यह एक तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है और दूसरी तरफ से पहाड़ियों से। यहाँ मौसमी भारी वर्षा होती है और इन पहाड़ियों पर विविध प्रकार के मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग, इलायची आदि उगाए जाते हैं। इन मसालों के कारण यह क्षेत्र व्यापारियों के लिए बहुत ही आकर्षक बना है। केरल की उपजाऊ ज़मीन और जलवायु चावल की खेती के लिए बहुत उपयुक्त है। वहाँ के अधिकतर लोग मछली, सब्जी और चावल खाते हैं। केरल का पारंपरिक पहनावा क्या है बेटा? धोती। देखिए यहाँ पर जो है लोग भी धोती बांधते हैं और जो है औरतें भी साड़ी यानी कि धोती ही पहनती हैं। यहाँ इसे मुंडू कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? मुंडू कहते हैं। मुंडू सामान्य रूप से सूती कपड़े से बनाई जाती है, यानी कि धोती को क्या कहा जाता है? मुंडू कहा जाता है। तो यहाँ पर दिए गए हैं बेटा, सबसे पहला प्रश्न है कि केरल के लोग जो है पारंपरिक रूप से धोती क्यों पहनते हैं? क्योंकि ये उनका पहनावा है। केरल के लोग, हम लिखेंगे बेटा उत्तर में, केरल के लोग पारंपरिक रूप से धोती पहनते हैं क्योंकि वहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और यहाँ धोती सूती कपड़े की बनी होती है। ठीक है। आ, दूसरा है कि केरल के लोग भोजन में चावल, मछली और सब्जियाँ क्यों खाते हैं? तो हम यहाँ लिखेंगे कि वहाँ के अधिकतर लोग जो है भोजन में चावल, मछली खाते हैं और क्योंकि यहाँ से लिखेंगे बेटा कि केरल की उपजाऊ ज़मीन और जलवायु चावल की खेती के लिए उपयुक्त है और वहाँ के लोग अधिकतर मछली, सब्जी और चावल खाते हैं क्योंकि वहाँ की पैदावार ही यही है। तो यहाँ पर होती है बच्चे आपकी वर्कशीट कंप्लीट। I hope तो आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you बेटा, thanks for watching.